इन दिनों यूट्यूब पर कुछ ऐसे वीडियो आ रहे हैं जो प्रेरणास्पद हैं, जिनको देखकर अच्छा लगता है और अच्छेपन का एहसास होता है। विपरीत इसके जनरल सामान्य जीवन की बात करें तो कुछ ऐसे श्रेणी के व्यक्ति होते हैं जिनको दूसरे को सताने में आनंद आता है, जिनको यू दूसरे को यातना देने में आनंद आता है। कोई व्यक्ति पीड़ा से कराहता है तो वो बहुत खुश होते हैं। उनको वहशी की श्रेणी में हम रख सकते हैं, दरिंदगी की श्रेणी में हम रख सकते हैं। ऐसी प्रवृत्ति देता है केतु अगर अशुभ स्थिति में हो तो व्यक्ति की मनोवृत्ति ऐसी होती है कि दूसरे को सताने से उसको खुशी मिलती है और अजीब तरह के आनंद की अनुभूति उसको होती है। आज केतु पर ही चर्चा करूँगी और केतु के जो अशुभता को निवारण करने वाले उपाय भी हम जानेंगे आज के वीडियो में। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है, आज भी आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? अपने हालचाल बताते रहा करिए, अच्छा लगता है आपके बारे में जानकर। मेरे जो भी सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर्स हैं, सदा तरक्की करते रखें रहें, मेरी यही ब्लेसिंग्स उनके लिए होती है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं जो केतु पर आधारित है। और केतु अचानकता का कारक है, अचानक किसी को ऊपर पहुंचा सकता है, नीचे भी ला सकता है। हर ग्रह के दो रूप होते हैं, सकारात्मक और नकारात्मक, जिनको हम नेगेटिव और पॉजिटिव बोल सकते हैं। यही डिसाइड करते हैं कि व्यक्ति का चरित्र चित्रण कैसा होगा, वो कैसा स्वभाव का होगा। तो नकारात्मक केतु के प्रभाव बहुत ही दर्दनाक होते हैं और वो व्यक्ति को विध्वंस की श्रेणी में लाके खड़ा कर सकता है। ऐसी प्रवृत्ति जातक की हो जाती है। वो बहुत आवेशी होता है, उसको बात बात पे आवेश आता है, उसको क्रोधी स्वभाव की श्रेणी में भी रख सकते हैं। वो चिड़चिड़ा और झगड़ालू भी होता है। जो सैडिस्टिक एटीट्यूड लाइफ का रखते हैं, जैसे उग्रवादी या आतंकवादी और बलात्कारी, इस श्रेणी में ही आते हैं। उग्रवादी को भी विशेष रूप से इस श्रेणी में रखा जा सकता है। तो कुल मिला के ये नकारात्मक प्रवृत्ति वाले लोग होते हैं जिनको दूसरों को सताने में, दूसरों को पीड़ा पहुंचाने में, जंगली जानवर, वहशी दरिंदा इनको बोल सकते हैं, ऐसी प्रवृत्ति उनकी होती है और दूसरों को सताने में इनको मज़ा आता है। कुल मिला के किसी भी तरह का जो क्राइम करते हैं वो लोग के अशुभ केतु को लिए हुए होते हैं, धारण किए हुए होते हैं। और ये स्वभाव इनका जन्मजात नहीं होता बल्कि परिस्थिति जन्य भी होता है। लेकिन कुछ कुछ केसेस में हमने देखा है जन्मजात हिंसक प्रवृत्ति जातक की होती है, लेकिन बचपन में उन पर ध्यान नहीं दिया होता और बड़े होने पर वो परिपक्वता को प्राप्त करके पेशेवर लुटेरे या चोर बन जाते हैं। उनमें अमानवीयता की भावना कूट कूट के भरी होती है जिनका केतु नकारात्मक होता है। नेगेटिव केतु वाले लोग परम स्वार्थी होते हैं, बहुत अपने ही अपने बारे में सोचते हैं। उनको कोई भी हाई स्तर का जो क्राइम होता है वो उनको करने में कुछ भी झिझक नहीं होती और वो बड़े से बड़े क्राइम कर डालते हैं। आप उनको पैशाचिक प्रवृत्ति वाला भी बोल सकते हैं।
कुल मिला के उनका एक ही ध्येय होता है, स्वयं को भी बर्बादी के कगार पर ले जाना, क्योंकि उनका केतु इस स्थिति में होता है और दूसरे को भी बर्बाद करना। वो जिस जगह भी जाते हैं, बर्बादी के सिवा कुछ नहीं देते, ना लेते हैं। पागलपन की प्रवृत्ति, आत्महत्या की हरकत इसी श्रेणी में आती है। कुल मिला के, कुल मिला के जितने भी नेगेटिव बातें हैं होती हैं, ये केतु ही देता है जातक को, तो इसको तो हानि रहित करना ज़रूरी है और इसके उपाय भी ज़रूरी हैं। इतनी ज़्यादा मैंने आपको बातें बताई, आप काँप गए होंगे इतनी सारी बातें एक साथ सुनकर, लेकिन मित्रों मेरा ध्येय एक ही होता है, आपको अच्छी जानकारी देना और सच्चाई से परिचित कराना। लेकिन आज हम जानेंगे केतु को अशुभता को नष्ट कैसे किया जाए और शुभता में कैसे कन्वर्ट किया जाए। जितने भी स्ट्रीट डॉग होते हैं उनकी सेवा करने से केतु शांत होता है और पॉजिटिविटी में कन्वर्ट हो जाता है। तो ऐसे ही लोग जो इस श्रेणी में आते हैं जिनका बखान मैंने किया, तो उनको अपनी जो जीवन शैली है उसमें एक बदलाव करना चाहिए, डॉग्स की सेवा करनी चाहिए और डॉग, स्ट्रीट डॉग स्पेशली उनकी सेवा करने से आप मान, यकीन नहीं मानेंगे कि उनको बहुत चमत्कारिक परिवर्तन अपने भीतर महसूस होने लगेगा। नहाते समय मुल्तानी मिट्टी का लेप लगाने से उनका केतु कृत दोष शांत होता है और उनके सकार-, सकारात्मक प्रभाव उनको मिलते हैं। चींटियों को आटा बूरे में मिलाकर नित्य डालने से भी केतु की शांति होती है। खुजली वाले कुत्ते की सेवा करें और उसको दूध रोटी देवें या बिस्कुट देवें तो उनको बहुत फ़ायदा मिलता है। किसी पिल्ले को भी दूध रोटी देने से फ़ायदा मिलता है और गर्भवती कुतिया को या बिच को उनको दूध रोटी देने से या बिस्किट देने से या बिस्किट खिलाने से बहुत ज़्यादा चमत्कारिक परिवर्तन तुरंत महसूस होने लगेगा। ऐसे व्यक्तियों को रेन बसेरा में सेवा देनी चाहिए और रैन बसेरे की व्यवस्था करनी चाहिए। ऐसा करने से उनको बहुत ज़्यादा पुण्य की प्राप्ति होती है और केतुकृत दोष में भी कमी आती है। कोई भी मंदिर जो जीर्ण शीर्ण अवस्था में है उसका जीर्णोद्धार कराएं और पुण्य पाएं। ऐसा करने से केतुकृत दोष समाप्त होते हैं और जीवन में खुशहाली का संचार होने लगता है। प्रातःकाल जब ब्रह्म मुहूर्त होता है तो कमल गट्टे के जो बीज होते हैं उनको शुद्ध घी में डुबोकर हवन करने से भी केतुकृत पीड़ा से मुक्ति मिलती है। थोड़ी देर पैदल चलने से भी केतु के दोष शांत होते हैं। तो आज मैंने आपको बताया केतु के दुष्प्रभाव को दूर करने दूर करने के उपाय और केतु कितनी ज़बरदस्त विक्षिप्तताएं देता है, मानसिक रूप से कितना उथल-पुथल जातक के मन में होती है, आज आपने जाना। तो मैं ऐसी वीडियो बनाती रहती हूँ और आप मेरे चैनल डॉक्टर उमा श्री को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए और ऑल पर क्लिक करिए इसी तरह की बेहतरीन जानकारी पाने के लिए। आज का मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। प्यारे मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।